हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands and destiny. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक जहां एक तरफ डेस्टिनी आपको फेवर कर रही है, किस्मत आपका साथ दे रही है, जो भी इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में करना चाहते हैं या फिर अचीव करना चाहते हैं, लेकिन साथ ही साथ कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज भी रह रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है। किसी लेवल पे किसी तरीके का एक ऑपोजिशन रह सकता है। ये ऑपोजिशन सबके लिए डिफर कर सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, सिचुएशंस हो सकती हैं जो इतनी फेवरेबल नहीं हैं। कुछ लोगों के लिए आपके वर्क प्लेस पे कोई इंसान हो सकता है, आपके पर्सनल फ्रंट में कोई इंसान हो सकता है जो इतने सपोर्टिव नहीं हो रहे या फिर उनकी तरफ से किसी लेवल पे किसी तरीके का एक ऑपोजिशन रह रहा है। लेकिन देखिए जहां सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड चैलेंजेस की बात करता है, प्रॉब्लम्स की बात करता है, वहीं ये कार्ड सक्सेस की भी बात करता है। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा अगर आप एक्स्ट्रा एफर्ट करते हैं, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेते हैं, आप will power रखते हैं, डिटर्मिनेशन से काम लेते हैं। तो बहुत सारे Aries मुझे ऐसी एनर्जीज में दिख रहे हैं और अगर आप ऐसी एनर्जीज में हैं Aries तो कोई भी आपको आपके गोल, आपके मकसद को अचीव करने से नहीं रोक सकता है। और जो ऐसी एनर्जीज में नहीं है उन लोगों के लिए गाइडेंस है कि ऐसा अगर आप करेंगे, यानी कि will power determination के साथ चीज़ों को डील करेंगे, तो ज़रूर you know जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, आप उनको ओवरकम कर पाएंगे और अपने गोल को भी डेफिनेटली आप अचीव कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of wands, And recognition and reward. तो देखिए दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। रिकग्निशन एंड रिवॉर्ड का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि पीछे इन जनरल या फिर से मैं कहूँगी पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड कोई भी आपने एफर्ट किया या फिर कोई भी आपने मेहनत करी, उसी से ही रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिलता हुआ दिख रहा है। आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस की तरफ से काफ़ी एक अप्रिसिएशन, काफ़ी एक रिकग्निशन भी आपको मिल रही है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत कॉन्फिडेंट आप महसूस कर रहे हैं। आपको लिटरली ऐसे लग सकता है कि दुनिया आपकी मुट्ठी में है। किसी ईमेल, किसी मैसेज, किसी फ़ोन कॉल, किसी न्यूज़ का अगर आप वेट कर रहे हैं तो वो भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और बहुत कॉन्फिडेंटली अगेन मैं कहूँगी जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड नेक्स्ट स्टेप्स आप प्लान करते हुए दिख रहे हैं, आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड किसी खास इंसान का आपको बहुत सपोर्ट भी मिलता हुआ दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ उनकी तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ या फिर अच्छी चीज़ें भी जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है लव, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि जो भी आप करें बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली करें। कभी-कभी होता है ना कि हम गुस्सा हो जाते हैं या फिर इरिटेट हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, या फिर सामने वाले को लेकर थोड़े से डोमिनेटिंग हो जाते हैं अपना काम कराने के लिए। लेकिन इस वीक की बहुत ही क्लियर गाइडेंस है, आपने अपने सारे काम बहुत ही लविंगली, बहुत ही प्यार मोहब्बत से कराने हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।